प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में यदि कोई बंदा किसी भी चीज का गुरूर करता है किसी भी चीज का गमंड करता है तो बो ज्यादा दन नहीं टिकता है गमंड करना या मे करना या किसी भी चीज का गुरूर करना बड़ा खतरनाक साबित होता है गमंड गुरूर और मैं रावण जैसे विद्वान लोगों की नहीं चल सकी उनका भी नामों निसान मिट गया तो प्रिदर्श को हम तो एक छोटे मोटे इंसान है हमारी क्या ओकाद है प्रिदर्श को हमारे पास धन दोलत हो या ना हो हमारे पास लाठियां हो या ना हो हमारे पास अच्छा स्वास्त हो या ना हो लेकिन फिर भी हर आदमी गमंड करता है पता नहीं किस चीज का गुरूर करता है आज की जो कहनी है आज का जो हमारा परसंग है वो आपको ये ग्यान देने वाला है कि कभी भी गमंड मत करो, किसी भी चीज का कभी भी गुरूर मत करो इतिहास इस बात का साक्सी है कि जिन लोगों ने किसी भी चीज का गमंड किया है या गुरूर किया है उनका पतन निश्य हुआ है आज हम जो कहानी प्रस्तूत करने वाले हैं, एक हुद हुद पकसी की कहानी है, प्रियदर्सकू, ये कहानी बड़ी ज्ञानवर्दक है और बड़ी मोटिवेसनल कहानी है, इस कहानी को पूरा सुनियेगा, ये कहानी आपको आपके जीवन में धेर सारी प्रेणाय देने वाली प्रियदर्श को हुद्धुदुपक्सी को आप सभी जानते होंगे। हुद्धुदुपक्सी वह हुता है जो व्रक्स के अंदर अपनी चौच से बिल बनाता है। और उस बिल के अंदर अपने बच्चों को जनम देता है। कहीं कहीं लोग इसको खाती चड़ा भी बोलते है आज इसी हुद हुद पक्सी की पावन पवीत्र कहानी परस्तूत करने जा रहे हैं इस कहानी में आप जानेंगे कि हुद हुद पक्सी बरक्स के अंदर अपना बिल क्यों बनाता है बरक्स को अपनी चोंस से खोद कर उसके अंदर अपना बिल तयार करता है कहानी सुरू करने से पहले जो लोगम से नए जुड़े हैं वो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन ओन करें अच्छे अच्छे कमेंट किया करें ताकि हराने वाली वीडियो का नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिले शुरू करते हैं प्रेदर्श को आज की प्यारी सी कहानी आज का ये प्यारा सा वीडियो एक समय की बात है एक जंगल में एक अवारा हाती बुरी तरे उत्पात मचाता है सबी पेड़ पोदों को सबी व्रक्षों को उखार के फैकने लग जाता है जो भी जीव जन्तू उसके सामने आता तो उनको मार गिराता उसी जंगल में एक हुद्धुद पक्सी का जोड़ा रहता था हुद्धुद पक्सी ने एक व्रक्ष की डाल पर अपना गोंसला बना कर अपने अंडे दे रखे थे उनका परिवार बहुत सुकुन की जिन्द की जी रहा था हुद्धुद पक्सी की पत्नी अंडे दे कर और हमेशा अंडों पे बैठी रहती वो ये सोशती रहती कि कब मेरे नन्ने नन्ने बच्चे अंडों से भार निकलेंगे और कब उनका परिवार संपून होगा अंडों पे बैठी रहती हुद्ध उड़कर दूर जाता और भोजर पानी लेकर आता और अपनी पत्नी को खिलाता हुद्ध की पत्नी 2400 घंटे अंडों पर बैठी रहती उदर वो उदंड हाती सभी व्रक्सों को तोड़ता हुआ आ रहा था उस दिर बाद वो हाती उस व्रक्स तक पहुशता है जहां पर हुद्ध ने अपने अंडे दे रखेते और हुद्ध जहां बैठी रहती थी अब हुद्ध अपना सर पकड़के रहती है हाती का करतो कूछ नहीं सकते थे भारी भर कम हाती ताकतवर हाती अब उसका हुदूद पक्सी क्या भी गाड़े दोनों पती पत्नी अपना सर पकड़ के रोते हैं चिलाते हैं विलाप करते हैं लेकिन उनकी कोई सुनने बाला नहीं था अब हाती पेड़ पोदो को तोड़ता हुआ आगे निकल जाता है हुदूद और हुदूद की पत्नी दोनों बिलाप कर रहे थे रो रहे थे तबी उनके पास में एक मैना चडिया आती है मेना चडिया की हुदूद की पत्नी के साथ अच्छी दोस्ती थी अच्छी मित्रता थी तब वो मेना चडिया आती है और मेना चडिया अपनी मित्र को रोते हुए देख कर उन से कहती है कि भेना तुम क्यों रो रही हो तब वो हुदूद की पतनी मैना को वो सारी बाते बताती हैं वो कहती हैं कि कुछी दिनों में मेरे बच्चे होने वाले थे लेकिन एक उदन्द हाती ने ब्रक्ष को तोड़ दिया अंडे निचे गिर गे और फूट गए अब हम करें तो क्या करें यही कहे कर दोनों पती पतनी फूट फूट के रोने लगते हैं तब मेना च्डिया उनको धीर बनाती है और कहती है कि देखे रोने से कुछ नहीं होगा जो होनी थी वो हो चुकी है होनी को कुण टाल सकता है अब आगे के बारे में सोचो कि उस उदंड हाती को किस तरीके से सबक सिकाया जाए उसको सबक सिकाना बहुत जरूरी है मेना च्डिया उर कहती है कि आज तो उन्होंने तुमारे अंडे फोड़े हैं तुमारे बच्चों को मारा है कल वो अन्य किसी पक्षियों के अंडों को फोड़ेगा उनकी बच्चों को खतम करेगा इसलिए इस हाती को सबक सिकाना बहुत जरूरी है तब हुद हुद और हुदूद की पतनी मेना से कहते हैं कि हम कर भी क्या सकते हैं वो बारी भर कम हाती है ताकतवर हाती है हम छोटे छोटे परिंदे हैं इतने बड़े हाती का हम क्या बिगार सकते हैं तब मैना चडिया कहती है कि तुम चिंता ना करो एकर एक दो होता है संगठन में बड़ी सकती होती है मैना चडिया कहती है कि मेरा एक भहुरा दोस्त है हम बहुरे के पास चलते हैं वो हमें जरूर कुछन कुछ सला देगा तब हुदूद, हुदूद की पतनी और मैं नाच डिया बहुरे के पास जाते हैं और बहुरे को वो सारे हाल सुनाते हैं तब बहुरा कहता है कि हाती को सबक सिकाना तो बहुत जरूरी है लेकिन मेरा एक मित्र है मेरा एक मित्र मेंडक है यदि हम मेंडक के पास चलें तो वो हमें अच्छी सला दे सकता है और वो हमारी साइता भी जरूर करेगा बहुरे कितनी बात सुनने के बाद हुदुदपक्सी, मेना और भौरा मेंडक के पास चले जाते हैं एक तालाब में चले जाते हैं जहां उनका मित्र मेंडक रहता था अब मेंडक से वो सारी बात बताते हैं तब मेंडक कहता है कि मित्रो तुम चिंता ना करो मैं कुछी देर गहरे पानी में जाके और अपना दिमाग चलाता हूं क्योंकि मैं जब तक गहरे पानी के अंदर नही करता है इसलिए तुम यहां पर इंतजार करो मैं गहरे पानी में जाके और सोच के तुम्हीं बताता हूं कि क्या करना है तो मित्र मेंड़क पानी में छलांग लगाता है और गहरे पानी में जाके बैड़ जाता है कुछ गंटों के बाद मेंड़क फिर से पानी से बहार आता ह और सभी मित्रों से कहता है कि मेरे दिमाग में हाथी को सबक सिकाने के लिए एक बड़ा कजब का आइडिया है। मेंडग अपना विचार और अपना आइडिया उन सभी के समक्स रखता है। सभी को वो आइडिया बहुत पसंद आता है और सभी जोर जोर से उचलने लगते हैं। कुसी मनाने लग जाते हैं। उदर वो उद्दंड हाती बरक्षो को तोड़ता हुआ उनसे कुछी दूरी पर आ जाता है। मैनड की रण नेती के अनुसार सबसे पहला नमबर भहुरे का आता है। मेंड कहता है कि हमारी रणनेती के अनुसार सबसे पहला काम भहुरे का है मेंड कहता है कि भहुरा अब तुम हाती के पास जाओ और उनके कानों में जोर जोर से गुन गुनाने लगो तब भहुरा हाती के पास जाता है और उसके कानों के पास जोर-जोर से गुन-गुनाने लगता है जब भहुरा जोर-जोर से गुन-गुनाता और उसकी आवाज हाती के कानों में पड़ती तो हाती मंत्र मुक्त हो जाता है वो उदंड हाती बहुरे की मदूर आवाज सुनकर इतना मंत्र मुक्त हो जाता है कि अपनी सुद्वुत तक भूल जाता है अपनी आखे बंद का लेता है और बड़े गौर से और बड़े ध्यान से बहुरे की गुन-गुनाट सुनता है जब हाती अपनी आँके बंद कर और भौरे की गुनगुनाट को सुनता है तब मेंड़ की रननेती के अनुसार दूसरा नमबर हुदूद का आता है अब मेंड कहता है कि हुद हुद मित्र अब तुम्हें हाती की पास जाना चीए और हाती की आखे बंद है और तुम्हारी पहनी चोंस से हाती की दोनों आखे फोड डालो मित्र मेंड की रन नेती के अनुसार दूसरा नंबर अब हुदूद का आता है दोनों पती पतनी उडान भरते हैं और दोनों हाती की एक एक आख को फोड देते हैं अपनी पहनी और ती की सोंस से एक एक वार में हाती की दोनों आख को फोड देते हैं अब हाती अंदा हो जाता है, हाती की आखों से खून बहने लगता है, अब हाती को कुछ दिकाई नहीं देता है, अब हाती की दोनों आख फूट चुकी थी अब हाती इतना प्रेसान हो जाता है इदर उदर फचाटा मारता वरक्सों से टक कर खाता इदर उदर बचीट खाता इदर उदर टक राता कभी गिरता कभी हुडता कभी वरक्सों के टक कर खाता इस तरीके से हाती बहुत गायल हो जाता है अंत में हाती को भोत तगड़ी प्यास लगने लगती है अब हाती सोचता है कि मुझे पानी पीना चीए हाती के अलग सूख जाते है तब आकरी नमबर मेंडक की रननिती के अनुसार मेंडक को कहता है मेंडक अपने सभी मेंडक मित्रों को एक गड़े के पास में बिठा देता है और उनसे कहता है जब हाती को प्यास लगने लगे तो तुम्हें जोर जोर से टर राना है और जब मेंडकों की टर राने की आवाज हाती सुनेगा तो इधर दोड़ा चला आएगा इस तरीके की आखरी रन्निती मेंडकों की थी जब हाती प्यास से तिल मिनाने लगा तो मेंडक एक गड़े के पास में जोर जोर से टर राने लगे जब हाती के कानों में मेंडकों की आवाज जाती है तो हाती सोचने लगता है कि मेंडक जो है पानी में बोलते हैं मेंड़क जो है पानी में बोलते हैं और जहां मेंड़क बोल रहे हैं वा निश से ही पानी है अब हाती जिदर को मेंड़क बोल रहे थे उदर को दोड़ने लगता है जैसे जैसे बो हाती मेंड़क के नजीक जाता उसी तरीके से मेंड़क जोर जोर से टर राने लगते अब हाती की स्पीड इतन तेज हो जाती है कि हाती रुक नहीं सकता अब जैसे हाती उस खाई के पास में जाता है उस गड़े के पास में जाता है और मेंडखमा से दूर हड़ जाते हैं और हाती सिधा गड़े में गिर जाता है हाती जैसे गड़े में गिरता है हाती की हड़ी फसलिया तूड जाती है और हाती के पंगवके रूड जाते हैं हाती खतम हो जाता है जब हाती खतम हो जाता है तो हुदुद पकसी, हुदुद की पत्नी और उनकी मित्र मैना, भौरा और मैंडग पूरे मिलकर जसन मनाते हैं, कुसी मनाते हैं कहते हैं कि आज फिर एक रावन का अंतु हुआ है कहते हैं कि आज फिर एक इरणा कुष्श्व का अंत हुआ है कहते हैं कि आज फिर एक राक्सस का अंत हुआ है प्रिदर्स को उसके बाद हुदूद और सभी अन्य मित्र अपने अपने यतास्तान पे पहुँच जाते हैं और मेना और हुदूद एक साथ आ जाते हैं, तब हुदूद मेना से कहता है कि मित्र मेना मेरी चौँच के अंदर एक अजीब सी ताकत आ चुकी है, ऐसा लगता है कि जैसे मेरी चौँच किसी सोने की हो, किसी धातू की हो, मेरी चौँच में अजीब यो गरीब चमतकार है, ऐ मैना कहती है कि मित्र हुदूद ये तुम्हारा भ्रह्म है ऐसा कुछ नहीं है लेकिन हुदूद और हुदूद की पत्नी कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है हमारी चौँच में हमें अजीब और गरीब एक सक्ती का अभाव होता है हमें एसास हो रहा है कि हमारी चौँच में एक अजीब और गरीब सक्ती है प्रिदर्सको हुदूद और हुदूद की पत्नी ने दोनों ने हाती की आँख फोड़ने के लिए अपनी अपनी चोंच का इस्तेमाल किया था और हुदूद ने अपनी पूरी चोंच को हाती की आँख के अंदर गुसा दी थी उदर हुदूद की पतनी ने भी अपनी पूरी चौश को हाथी की आँख में गुशा कर फोड़ी थी इसलिए हुदूद की चौश इतनी दड़ हो जाती है लोहे जैसी हो जाती है उसके बाद हुदूद की चौश में एक अजीबो गरीब सक्ति आ जाती है तो हुदूद मैना से कहता है कि मित्र मैना मैं कह रहा हूँ मेरा विश्वास कीजिए हमारी चौश में एक अजीबो गरीब सक्ति का एसास होता है तम मैना कहती है कि मुझी यकीन नहीं है कि तुमारी चौश में इतनी सक्ति है तो इसका प्रमान दिखाईए तब हुद हुद एक व्रक्स में अपनी चोंच को मारने लग जाता है हुद हुद अपनी चोंच को व्रक्स में तब तक मारता रहता है जब तक कि उसको खोद ना दे उसमें गड़ा ना बना दे हुद हुद एक व्रक्स में एक बिलनुमा गड़ा बना देता है तब मैना को ऐसास होता है कि वास्तिक्ता में तुमारी चोंच में एक अजीबो गरिब सक्ति आ गई है। उसके बाद से हुदूद पक्सी कभी गोंसला नहीं बनाता है। वो अपने बच्चो को जनम वरक्स में घर बना के वरक्स में गड़ा बना करके बिल बना करके उसमें अपने बच्चो को जनम देता है और हुसी में ही वो रहता है। उसको कुछनने लगा लेकिन जो गमंड करता है जो गुरूर करता है उसका अंतनिस्से ही हो जाता है इसी तरीके से एक छोटे से पक्सी हुद हुद ने और उनके सहियोगी मित्रों ने मिलकर एक बड़े से हाथी का बिनास कर दिया इसलिए कहते हैं प्रिदर्श को कि एक छोटी सी कंकरी बड़े बड़े घड़े को फोड़ देती हैं इसलिए हर मनुष्यों को ये चीए क्यों कभी भी किसी चीज का गमंड ना करे गुरूर ना करे चाहिए वो ताकत हो पैसा हो धन दोलत हो या कोई पदवी हो कुछ भी हो ल प्रियदर्स को ये कहानिया समाप्त होती है हम उमिद करते हैं कि इस कहानि से आप धेर सारी प्रेनाय लेंगे